क्रिकेट जगत से इस वक्त की सबसे बड़ी खबर सामने आ रही है पाकिस्तान के नए कोच का एलान हो चुका है मुहम्मद हफीज होंगे दो सीरीज के लिए पाकिस्तान के नए हेट कोच मुहमद हफीज को हाल ही में बनाया गया था पाकिस्तान कुर्केट टीम का नया डिरेक्टर अब मुहमद हफीज को आस्ट्रेलिया और न्यूजिलांड के खिलाफ होने वाली सीरीज के लिए दी गई है हेड कोच की जिम्मेदारी आपको बता दे पाकिस्तान के पूर्व कप्तान रह चुके हैं मुहम्मद हफीज मुहम्मद हफीज ने पाकिस्तान के लिए खेले हैं 392 इंटरनेशनल मुकाबले बता दे चले वर्ड कप 2023 के बाद पाकिस्तान में कई बड़े बदलाव हो चुके हैं एक तरफ जहां बाबाराजम की जगहां शाहिंशा अफ्रीदी को टी-20 का कप्तान बनाया गया है तो वहीं शान मसूत को टेस्की कप्तानी की जिम्मदारी सौंब दी गई है हाला कि अभी पाकिस्तान के नए वंडे कप्तान का ऐलान होना बाकि है